गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स स्वागत है आपका आपका अपने यूट्यूब चैनल स्टेडी विद रविठ हाकुर पर चलिए आज कि दे हिंदू एडिटोरियल वकैबलरी की शुरुआत करते हैं वकैबलरी के पीडेफ ऐलिए आप मुस्ते चैलीग्राम ग्रूप पर जुड सकते हैं यहाँ पर वर्प की तरह यूज़ हुआ है इसका मतलब होता है किसी के प्रती प्रबल नपसंदगी होना यह वां विश्वास होना या हम बोल सकते हैं किसी कोई खास लोगों का ग्रुप है उसके प्रती पक्षपात पूर्ण व्यवहार करना उसको बोला जाता है प्रिजडाइस प्रिजडाइस is an unreasonable dislike of a particle group of people or things or a preference for one group of people or things over another that is called प्रिजडाइस भाफ कीजिएगा अगला चब्द है restraining restraining यहां पे work की तरह यूज़ हुआ है इसका मतलब होता है किसी व्यक्ति या वस्तु को या फिर किसी प्रक्रिया को नियंतरण में रखना अपने control में रखना उसको बोला जाता है restraining to keep somebody or something under control to prevent somebody or something from doing something that is called restraining next word है vendetta vendetta यहां पे noun की तरह यूज़ हुआ है इसका मतलब होता है दो व्यक्तियों के दो व्यक्तियों या फिर दो groups हैं उनके बीच काफी लंबे समय से चला रहा कोई विवाद या जगड़ा उसको बोला जाता है vendetta a serious argument or dispute between two people or groups which lasts for a long time that is called vendetta next word है injunction official या फिर अपचारिक आदेश होना उसको बोला जाता है injunction an official order from a court of law to do or to do not something that is called injunction next word है willification willification यहां पे noun की तरह यूज़ हुआ है इसका मतलब होता है किसी की मानहानी करना उसकी निंदा करना या फिर उसको कलंकित करना उसको बोला जाता है willification किसी की मानहानी करना उसकी निंदा करना या फिर उसको कलंकित कर देना उसको बोला जाता है willification अगला शब्द है propagation यहां पे noun की तरह यूज़ हुआ है इसका मतलब होता है किसी भी बात का या किसी चीज़ का परसार करना उसका परचार करना उसको बोला जाता है propagation, the spreading of something, a belief or practice into new regions, that is called propagation next word है detriment detriment यहाँ पे नाउं की तरह used हुआ है इसका मतलब होता है किसी को नुकसान एवं खशती पहुंचाना उसको बोला जाता है detriment, if something happens to the detriment of something or to a person's detriment, it causes harm or damage to them that is called detriment next word है accord accords यहाँ पे नाउं की तरह use हुआ है, इसका मतलब होता है दो देशों के बीच, या दो समुहों के बीच दो ग्रुप्स के बीच officially तोर पे कोई समझोता होना, कोई agreement होना, उसको बोला जाता है accords, an agreement especially between countries, that is called accords, next word है octogenarian octogenarian यहाँ पे नाउं की तरह use हुआ है, इसका मतलब होता है ऐसा कोई विक्ती, जिसकी आयू 80 से 89 वर्ष के बीच में हो उसको बोला जाता है octogenarian a person aged between 80 and 89 years, that is called octogenarian और आज की vocabulary का जो अंतिम शब्द है वो है disastrous, disastrous यहाँ पे adjective ही तरह यूज हुआ है को बोला जाता है, disastrous a disastrous event has extremely bad consequences and effects that is called disastrous तो यह आज की vocabulary का अंतिम शब्द था, वीडियो आपको helpful लगा हो informative लगा हो, वीडियो से कुछ आपने सीखा हो, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजेगा वीडियो को जादा-जादा शेयर कर दीजेगा अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत गूलेगा तो आज की vocabulary में इतना ही, thank you thanks for watching